यह चाकू दुनिया की किसी भी चीज को बड़े आसानी से काट सकता है। मजबूत चट्टान को ऐसे काटा जा सकता है जैसे वह हवा से बनी हो, और अगर कोई चीज ब्रह्मांड के सबसे मजबूत सोने से बनी हो तो उसे चाकू से बिना किसी प्रयास के अलग किया जा सकता है। बूढ़े आदमी ने लड़के को बताया कि चाकू के दो हिस्से हैं जो दुनिया की किसी भी चीज को आसानी से काट सकते हैं। चाकू का दूसरा हिस्सा और भी प्रभावशाली काम करता है क्योंकि यह हवा को काट कर दो हिस्सों में अलग कर सकता है, जिससे चौथे आयाम का द्वार खुल जाएगा और हवा के दोनों पर्दों को पकड़कर आयाम को आसानी से बंद किया जा सकता है। लेकिन यह करना कभी कभी बहुत खतरनाक साबित हो जाएगा क्योंकि द्वार कुछ डरावना प्रकट कर सकता है। तभी एक लड़का वहां आता है और उस चाकू को लेकर इस पर हमला कर देता है, जिससे लड़के की दो उंगलियां कट गई। लेकिन फिर भी वह उस लड़के को मुक्का मारता है और उसे धराशायी करके चाकू को छीन लेता है। अगले पल जब लड़के ने अपने हाथ को देखा तो वह डर गया और तुरंत बेहोश हो गया। कुछ देर बाद जब वह उठा तो बूढ़े आदमी ने उसे दिखाया कि उसकी भी वही दो उंगलियां नहीं हैं। हालांकि वह उस चाकू का मालिक था, इसलिए वह बताता है कि यह चाकू अपने मालिक को चुनने के लिए उसके दो उंगलियों को काट देता है, जिस कारण अब यह चाकू तुम्हारा हुआ।